ये हिंट है आप लोगों के लिए, ग्री की साइज वोल्टा से 24 गुना बड़ी है। हम China से आगे निकल जाएंगे, can India ever compete with China? काफ़ी कोस्टल एरिया में Vietnam में भी डेवलपमेंट हो रहा है, आप देख। नमस्कार दोस्तों, जैसा मैंने आप लोगों से वादा किया था कि नासा की जो पिक्चर्स आप लोगों को दिखाई थी उसकी एनालिसिस करने वाला हूं और India का शेयर बाजार, हमारे infrastructure से क्या लिंकेज है उससे बात करेंगे और कौन से sectors, कौन से स्टॉक शायद इंटरेस्टिंग हो जाए अगले 8-10 सालों में, इसकी थोड़ी सी एनालिसिस करेंगे। G2G की जर्नी है, गुड टू ग्रेट बनना है, ग्रेट टू गुड के डिजास्टर अवॉइड करने हैं। हमारा देश क्लियरली गुड टू ग्रेट की तरफ जा रहा है। आज की वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग चीजें होंगी। जर्मनी की ये रोड साइन और अटल जी क्या लिंकेज है जिससे हमारे देश की उन्नति क्यों हुई है। आप लोगों के कमेंट्स, sectors की पूरा देश में इन्वेस्ट कर सकते हैं, सारे sectors अच्छे हैं, इस पे थोड़ी सी बात करेंगे। और एक एनालिसिस आप लोगों को देने वाला हूं कि India vs China जो एयर कंडीशनिंग सेक्टर है हमारा, हम कैसा करेंगे और क्या हम कंपीट कर पाएंगे या नहीं। ये वीडियो बहुत लंबा होने वाला है तो इसकी एनालिसिस 2-3 वीडियोस में होने वाली है। शुरू करते हैं। सबसे पहले अमेरिका। अब आप अचंभा मत करिए, बात मैं देश की करने वाला हूं, लेकिन जैसा मैं पहले भी कह चुका हूं कि अगर भारत को समझना है तो भारत के बाहर भी जाना पड़ेगा, नहीं तो वो क्या जाने भारत को जो सिर्फ जाने भारत को। अगर हम कुएं के मेढक बन के रह जाएंगे, चाहे हमारे एनालिसिस है चाहे हमारे infrastructure है, तो हम आगे as a country, as a देश भी नहीं बढ़ पाएंगे, एज इन्वेस्टर्स भी नहीं बढ़ पाएंगे। तो दुनिया को समझना बहुत ज़रूरी है। शुरुआत अमेरिका से करते हैं। ये अमेरिका 2012 और ये अमेरिका 2016। 2012 और 2016 में आपको ज़्यादा फर्क नज़र नहीं आएगा। इसका सिंपल कारण है कि अमेरिका एक विकसित देश है, वहाँ infrastructure, बिजली, पानी, रास्ते बन चुके हैं। लेकिन अमेरिका की मैं थोड़ी कंपैरिजन आप लोगों से कर देता हूं कि एक चीज़ अगर आप देखेंगे कि कोस्टल एरिया में अमेरिका में काफ़ी आपको देख, देख रखे हैं कि काफ़ी बिजली है, इस तरफ भी है, यहाँ ज़्यादा कुछ है नहीं। उसका कारण है कि ये पूरा डेजर्ट है अमेरिका में, ठीक है, ऑलमोस्ट रेगिस्तान है, इसलिए यहाँ की पॉपुलेशन इसलिए ज़्यादा नहीं है, इसलिए यहाँ आपको ज़्यादा बिजली भी नज़र नहीं आती है। दूसरा कंपैरिजन मैं अमेरिका का भारत देश से सिर्फ साइज से कर देता हूं, अमेरिका कितना बड़ा देश है।
अगर मैं भारत को अमेरिका के ऊपर सुपर इम्पोज करूं तो ये डिस्टेंस करीब हमारा 3000 किलोमीटर है, ये करीब साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर है। अमेरिका हमारे देश से तीन गुना बड़ा है in terms of land mass. कितनी ज़मीन है अमेरिका में। अमेरिका वाकई बहुत बड़ा देश है। और बड़ा देश में क्या होता है कि अगर आप न्यूयॉर्क से सैन फ्रांसिस्को जा रहे हैं हवाई हवाई जहाज से, करीब साढ़े पाँच से छः घंटे लगते हैं और अमेरिका में अलग अलग टाइम जोन है। तो अगर अभी यहाँ रात के नौ बजे हैं तो सैन फ्रांसिस्को में छः बजे हैं। ये फ़र्क है अमेरिका में, क्योंकि इतना बड़ा देश है, समय लगता है। जैसे Singapore से जब मैं दिल्ली जाता हूँ करीब पाँच घंटे की फ़्लाइट है, उतने ही समय में आप न्यूयॉर्क से वेस्ट कोस्ट सैन फ्रांसिस्को जा सकते हैं। तो अमेरिका बहुत बड़ा देश है। थोड़ा China से कंपेयर कर लेते हैं, फिर मैं देश पे आऊँगा। ये जो टीवी है इसका फॉर्मेट थोड़ा अलग है, तो यहाँ थोड़ा आप देख सकते हैं कि वो अल्फ़ाबेट थोड़े डिस्टॉर्ट होते हैं, but I don't waste time just fixing that. Message आप तक पहुंच जानी चाहिए। 2012 ये है China, ये है भारत देश। China भी आप समझ लीजिए, ये है पॉलिटिकल कैपिटल ऑफ China, यहाँ है बीजिंग, ये है शंघाई, ये है ग्वांगडोंग, हांगकांग इस तरफ है। तो China भी आप देखेंगे काफ़ी कोस्टल एरियाज में ज़्यादा बसा हुआ है। अब देखते हैं भारत में आप 2012 और 2016 में बहुत फ़र्क देखेंगे, China में आपको ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आएगा। इसका भी आप मैं आपको मैं कारण बता देता हूं। China ने अपना विकास 1978 में शुरू किया था। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट जिसकी मैं बात करूंगा, वाजपेयी जी ने 1999 में शुरू किया था। हुआ क्या था कि माओ, उनकी आ, उनका निधन हुआ था 1976 में। माओ ने कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू किए थी। अगर आप इतिहास पढ़ेंगे China का तो माओ ने काफ़ी, मुझे लग रहा है China पीछे चला गया था कल्चरल रेवोल्यूशन के वक्त। माओ का जब निधन होता है तो डेंग शियाओपिंग वो पॉलिटिकल स्ट्रगल या पॉलिटिकल फाइट में 1978 में China के प्रीमियर बन जाते हैं और उसके बाद China का विकास शुरू होता है। तो Deng Xiaoping is the father of China's पूरा डेवलपमेंट। उनकी पॉलिसीज अलग थी, कंट्री को ओपन करना, फॉरेन infrastructure लाना, फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाना। एक इंसान जिस पे आप China का विकास एकदम कह सकते हैं, उनकी थॉट प्रोसेस, उनका सब कुछ माओ से बिल्कुल अलग था, वो थे Deng Xiaoping. China can attribute 100% of where it is today to one man, ऑब्वियसली टीम होती है, वो है डेंग शियाओपिंग। इसकी चर्चा मैं कभी और करूँगा, बिकॉज China में करीब 20-25 साल से जा रहा हूँ। पहले फार्मा कंपनीज के लिए जाता था, अभी बाकी इंडस्ट्रीज देखने के लिए, तो थोड़ा बहुत वो देश समझ में आता है, थोड़ा कल्चरली समझ में आता है। और Singapore में भी चूंकि काफ़ी चाइनीज़ हैं, फ्रेंड्स हैं, इन्फ्लुएंस रहता है, तो कुछ चीज़ें हमारा एक डिबेट भी होती है, बातचीत होती है। तो China पे कभी डेफिनेटली बात करेंगे। और काफ़ी sectors जिस पे हम इन्वेस्ट कर रहे हैं आज India में ना, उसमें बिना China के काफ़ी सामान भी हमारे देश में नहीं है, तो काफ़ी कुछ इंपोर्ट करना पड़ता है। तो China और India का एटलीस्ट इकोनॉमिकली, कमर्शियली अगले 15-20 साल तक काफ़ी लिंकेजेस रहने वाली हैं। एक देश जो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है वो है Vietnam. आप, ये है बैंकॉक एरिया, ये है Vietnam, ये है हो ची मिन, ऊपर में है हनोई। अब आप Vietnam का थोड़ा आप, आप देखेंगे कि Vietnam में भी आपको फर्क नजर आएगा कि बिजली बढ़ रही है, ग्रोथ हो रहा है। तो कभी मैं Vietnam की भी चर्चा करूंगा। इनकी पॉलिटिकल कैपिटल है हनोई, वो है नॉर्थ में, कमर्शियल कैपिटल है नीचे, और काफ़ी कोस्टल एरिया में Vietnam में भी डेवलपमेंट हो रहा है। आप देख सकते हैं थाईलैंड तो काफ़ी डेवलप्ड है मैन्युफैक्चरिंग में because of Toyota from nineties. इसकी भी कभी चर्चा मैं ज़रूर करूंगा। अब समझते हैं कि पानी से, चाहे वो समुद्र है चाहे वो नदी है, ट्रांसपोर्टेशन कितना ज़रूरी होता है, क्यों सस्ता होता है, और पुरानी सिविलाइजेशंस क्यों नदियों के आसपास ही थी, और नदी आज के लिए अगर आप समझें तो रोड infrastructure हो जाता है। मैं समझाता हूं क्यों। इसका एग्जाम्पल मैं लूंगा एक देश से जो नॉर्थ अफ्रीका में, उसका नाम है Egypt, मिस्र, जहां पिरामिड्स हैं, और वो अजीब मतलब कमाल का देश है जो जितना डेवलप वो 5000 साल पहले उन्होंने पिरामिड बना दिया था। तो देखते हैं कि इतना विकसित देश कैसे हुआ था। ये Egypt, ये है नाइट, जो NASA की ऑब्जर्वेटरी की जो ऑब्जर्वेशन है, उनकी जो पिक्चर्स बनाई है, ये पूरा देश Egypt है और ये नाइल नदी है। पूरा का पूरा देश नदी के चारों तरफ बसा हुआ है और जहां नदी का डेल्टा बनता है वहां मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन है, और इनकी कैपिटल कायरो यहीं पर है, पिरामिड्स भी यहीं है। नदी साउथ से नॉर्थ बहती है, यह भी समझने की बात है। लेकिन अब आप इस नदी को देखें, पूरा का पूरा Egypt रेगिस्तान है, सिर्फ नाइल नदी के आसपास ही आपको हरियाली दिखेगी, यहीं लोगों के खेत है, यहीं पूरा देश बसा हुआ है, बाकी पूरा डेजर्ट है। आप देख सकते हैं मिडिल ईस्ट भी पूरा डेजर्ट है।
और मज़ेदार क्या है कि अगर मैं छोटे से इस पार्ट को जूम आउट करूँ तो नदी इतनी चौड़ी नहीं है। नदी तो मे बी 500 मीटर से एक किलोमीटर चौड़ी है। उसके चारों तरफ जो फर्टाइल एरिया है नदी के, वहीं पर खेती बाड़ी होती है, वहीं बस बसे हुए हैं लोग। तो पुराने ज़माने में क्या होता था कि अगर आप देखेंगे India के नॉर्थ में या जो भी हमारी आ, आ, हमारी जो सिटीज़ बसी हुई हैं, आप देखेंगे नदियों के आसपास बसी हुई है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन बहुत इजी होता था। एक जगह से दूसरे जगह जाना नाव से बहुत आसान होता था, क्योंकि सड़कें नहीं होती थी। इंसान और सामान, people and goods could move easily. जो ईजिली ट्रांसपोर्ट होता है वहीं पर व्यापार होता है, वहीं कॉमर्स होता है, वहीं इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, वहीं पर मैन्युफैक्चरिंग बैठती है, वहीं होटल्स लगते हैं, वहीं सब कुछ होता है। इसीलिए जो नदी रोल प्ले करती थी पुराने ज़माने में, आज के दिन अगर आप कोस्टल एरिया में नहीं रहते हैं, किनारे में, समुद्र किनारे में आप अगर नहीं रहते हैं, अगर आप हिंटरलैंड में रहते हैं जहां आसपास कोई पानी नहीं है, तो या तो आप नदी के पास रहते थे या आप सड़क के पास रहते थे। अब अमेरिका का जो विकास शुरू हुआ था infrastructure का, कि अमेरिका के लिए कहा जाता है कि अमेरिका सबर्ब्स बहुत सारा है, पूरे पूरे देश में फैला हुआ है, और वो हुआ था क्योंकि अमेरिका में गाड़ियां बहुत बिकती हैं। गाड़ियां क्यों बिकती हैं? क्योंकि रोड infrastructure बना था। और इसकी शुरुआत आइजनहावर ने करी थी, जो उनके प्रेसिडेंट थे, और इनकी गजब कहानी है, उसको मैं आगे आपको बताता हूँ। लेकिन उन्होंने 1956 में वर्ल्ड वॉर के बाद उनको लगा कि अगर देश का विकास करना है तो पूरे देश को सड़कों से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो उन्होंने एक इंटरस्टेट हाईवे प्रोजेक्ट बनाया था अमेरिका के लिए। उस ज़माने में 25 बिलियन का एलोकेशन हुआ था। ऑब्वियसली कॉस्ट ओवररन्स हुए थे, जो भी हुआ था। छियासठ हज़ार किलोमीटर का all over America road infrastructure बनाना था। और अमेरिकन हिस्ट्री में एक्चुअली आप कह सकते हैं कि सिंस then probably China ने भी ऐसा कुछ कर दिया है, इससे बड़ा infrastructure प्रोजेक्ट नहीं हुआ था। और इसकी inspiration देखते हैं कहाँ से आई थी। इनकी inspiration कहाँ से आई थी बताता हूँ आपको। वो आई थी जर्मनी से। आपको याद होगा जर्मनी का मैंने एक वीडियो बनाया था जहां मैंने करीब 3000 किलोमीटर गाड़ी चलाई थी ऑल ओवर जर्मनी। और इंटरेस्टिंग एक रोड साइन है जो मैं आज आपको बताता हूं, वो है ये। टिपिकली आप अगर रोड साइन देखेंगे ना, 60, 80, 50 कुछ लिखा रहता है। जर्मनी एक देश मुझे मिला है जहां पर ये वाली रोड साइन होती है, इसका मतलब है कोई स्पीड लिमिट नहीं है, आपको जितनी तेज गाड़ी चलानी है आप चलाइए। जर्मनी के हाईवेज को कहते हैं ऑटोबान। और आइजनहोवर ने ये जो inspiration लिया था, आप सरप्राइज होंगे, थोड़ा बहुत जर्मनी जो वो गए थे वर्ल्ड वॉर में, वहां से भी आया था।
तो वर्ल्ड वॉर वन में वो टैंक के ट्रेनीज थे, उन लोगों को ट्रेन करते थे। वर्ल्ड वॉर टू में वो जनरल थे और उन्होंने काफ़ी लीडरशिप रोल पूरी अमेरिकन आर्मी के लिए, स्पेशली यूरोप में, जर्मनी में प्ले किया था और काफ़ी कुछ उन्होंने सीखा था। और जर्मनी का infrastructure उन्होंने देखा, जर्मनी की सड़कें वो कमाल की थी उस ज़माने में भी। ये 1939 की सड़क है बर्लिन से म्यूनिक की, जो मैं भी ले चुका हूं दो साल पहले, उन्नीस सौ उनतालीस। आप एक चीज पे ध्यान दीजिएगा, ये दोनों गाड़ी हमारी तरफ आ रही है। ये फोर लेन हाईवे है, दो आने के लिए, दो जाने के लिए। क्वालिटी देखिए रोड की, और दोनों तरफ जगहें छोड़ रखी है कि फ्यूचर में कभी एक्सपैंड करना पड़ेगा। ये उन्नीस सौ उनतालीस की बात है। ये जर्मनी का infrastructure था जो उनको आज भी ऑटोबान कहते हैं। तो जब आइजनहोवर ने ये चीज़ें देखी कि जर्मनी इतना बड़ा देश इतना विकसित कैसे हो गया दो वॉर्स के बीच में, ही रियलाइज कि रोड infrastructure बहुत ज़रूरी है। वहीं से अमेरिका के इंटरस्टेट हाईवेज बने। तो अमेरिका आज फुल्ली कनेक्टेड है, कमाल का हाईवे सिस्टम है। और वही inspiration अगर आप देखें तो उससे क्या होता है, ये एक वर्ल्ड बैंक की एनालिसिस थी, ये करीब 20 साल पुराना पेपर है, नया पेपर नहीं है, 20 साल पुराना पेपर है। एक्स एक्सिस है आपने कितनी सड़कें बना रखी है, पक्की सड़कें, कच्ची पगडंडियां तो हर जगह है, बट उससे कुछ नहीं होता है। जितनी आपने सड़कें बनाई हैं वैसा ही आपका जीडीपी होता है। हमारा जीडीपी करीब तीन हजार डॉलर, आज हम यहां हैं, हमारी सड़कें भी वैसी है। जो भी डेवलप देश हैं उनका सड़कें जो उन्होंने बना रखी हैं, पेव्ड रोड, पक्की सड़कें, हाईवेज वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं। डायरेक्ट कोरिलेशन है infrastructure डेवलपमेंट और जीडीपी का। और दूसरी एनालिसिस उसी पेपर में थी, जीडीपी नॉर्मल रास्ते, आप कच्चे रास्ते पकड़ लीजिए, जो भी पकड़ लीजिए, और बहुत अच्छे रास्ते, डायरेक्ट कोरिलेशन है, sorry, higher GDP better road infrastructure. तो यही चीज अगर आप देखें तो एक बहुत कमाल की किताब पढ़ रहा हूं मैं वाजपेयी जी पे, इसको पढ़ के कभी इनकी भी चर्चा करेंगे। वाजपेयी तो आप जानते हैं, अटल जी तो कमाल के लीडर थे। तो ये जो inspiration जो अटल जी ने 1999 में हमारा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट शुरू किया था, वो इसी चीज से था। इसके पहले ना करीब आधा हमारा देश को ढंग के, मेरा आप वर्ड समझ लीजिएगा, ढंग के रास्ते का एक्सेस नहीं था। मेरे पास झोपड़ी है या मेरा एक छोटा सा मकान है गांव में और बाहर में पगडंडी है या मिट्टी का रास्ता है, उसको रास्ता नहीं कहते हैं। बारिश में कुछ भी हो रहा है, कहीं नहीं जा सकता, बाढ़ आ रही है, जो भी हो रहा है।
तो जो वाजपेयी जी ने जो सबसे पहला प्रोजेक्ट साइन किया था, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट, infrastructure की एनालिसिस हो गई थी कि infrastructure का कोरिलेशन मैंने आपको दिखा दिया, अमेरिका में क्या हुआ है दिखा दिया, China में क्या हुआ है दिखा दिया। तो the first start was Atal ji vision कि देश को हमें कनेक्ट करना है इस ढंग से। तो अटल जी का जो विजन था वो ये था, दिल्ली से कलकत्ता, कोस्टल रोड चेन्नई होते हुए मुंबई, गुजरात होते हुए वापस दिल्ली। ये है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो बन रहा है, काफ़ी बन भी चुका है। और इसके साथ आज जो हो रहा है, एक दिल्ली बॉम्बे पूरा फ्रेट कॉरिडोर बन रहा है। ये फ्रेट कॉरिडोर क्यों बन रहा है मैं आपको उसकी भी चर्चा करके बताऊंगा थोड़ी देर में। ये आप देखें क्या हो रहा था देश का, आप पहले देखिए उसके। ब्रॉडली ये हमारा स्टील क्लस्टर है, जमशेदपुर, हल्दिया पेट्रोकेमिकल, ये प्री इंडिपेंडेंस में भी यहाँ काफ़ी काम हो रहा था, but for various reasons Bengal में उतना ग्रोथ नहीं हुआ है। मैं कलकत्ते का हूँ तो मैंने भी ये देखा है। Punjab, north Haryana, rich states, Gujarat, Maharashtra, और ये है हमारा ऑटो बेल्ट आज के दिन बैंगलोर चेन्नई। तो क्या हो रहा है देश में, नौकरियां टिपिकली आप देखें तो यहाँ ज़्यादा आ रही हैं, और जो हिंटरलैंड है जिसको कोस्टल एरिया का एक्सेस नहीं है, बट इसमें 25 से 30 परसेंट हमारी पॉपुलेशन रहती है, जिसको हम काउ बेल्ट भी कहते हैं, जो उत्तरांचल, यूपी, बिहार, झारखंड, यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन चूंकि नौकरियां बाकी जगह में थी तो लेबर पीपल का बहुत ज़्यादा मूवमेंट इन जगह होता था। तो अगर आप देखेंगे बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों में ये ये स्टेट्स लेबर सप्लाई करते हैं, लोग माइग्रेट करते हैं, पूरे वहीं रहते हैं। अगर आप ऊबर ड्राइवर्स भी, मैं जब जाता हूँ बॉम्बे जाता हूँ, कलकत्ता जाता हूँ, काफ़ी लोग यूपी और बिहार से होते हैं। पूछता हूँ क्यों कि वहाँ अपॉर्चुनिटीज़ पहले नहीं थी। What is changing? अगर आप सड़कें, बिजली, infrastructure पहुंचा देते हैं तो बहुत फर्क पड़ता है, और वो क्या फर्क पड़ता है आप देखते हैं। 2002 या 3 की बात है, पहली मैंने लाइफ की अपनी गाड़ी खरीदी थी, सैंट्रो खरीदी थी, और मुंबई पुणे एक्सप्रेस वे नया नया बना था तो हमने जाना शुरू किया था। तब आप करीब 100-110 की स्पीड में India में भी गाड़ी चला सकते थे। तब रियलाइज हुआ था कि यार infrastructure अगर बनता है तो कमाल होता है। दूसरी चीज जो बहुत इंटरेस्टिंग होती है ना, 2002 में मैंने सैंट्रो खरीदी थी, मुझे याद है चार लाख बत्तीस हजार रुपए। आज के दिन सिमिलर गाड़ी आपको साढ़े पांच छह लाख में मिल जाएगी। 21 साल में सिर्फ 1 से 2 परसेंट इन्फ्लेशन हुआ है गाड़ियों का।
इसका मतलब आप समझिए, उस ज़माने में जब मैंने ये गाड़ी खरीदी थी तो प्रॉबेबली मुझे छः महीने की सैलरी सिर्फ गाड़ी में देनी पड़ती, पड़ जाती। आज के दिन लोगों की जॉब्स, लोगों की सैलरीज, लोगों की अपॉर्चुनिटी दो परसेंट से ज़्यादा इन्फ्लेशन हुआ है। तो क्या होता है कि आपकी अफोर्डेबिलिटी भी बढ़ जाती है अगर चीज़ों के दाम बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ते हैं। सैलरीज बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं, दाम अगर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है तो मे बी आज के दिन दो महीने की या तीन महीने की सैलरी में ही ये गाड़ी इंसान खरीद सकता है, जिसको आज से बीस साल पहले छः महीने की सैलरी लगती। दूसरी चीज़ क्या होती है कि अगर देश में इतना infrastructure बन जाता है तब आपको गाड़ियां आप देश में बनाते हो, वॉल्यूम हो रही है। जब वॉल्यूम होती है, लोकल मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो चीज़ों के दाम गिरते हैं। और गाड़ी में तो हमने क्लियरली देखा है, इसीलिए ऑटो और ऑटो कंपोनेंट्स की इतनी जो तेजी अगले पिछले पंद्रह बीस साल में हुई है, इसीलिए हुई है। लोकल मैन्युफैक्चरिंग आती है, इतना बड़ा जब बाजार हो जाता है, हम मैन्युफैक्चरिंग में स्ट्रांग हो जाते हैं। जब हम स्ट्रांग हो जाते हैं तो हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि हम सस्ता माल बना सकते हैं। यही हुआ है गाड़ियों में। क्यों हुआ है? क्योंकि infrastructure हमने बनाया है, हमने सड़कें बनाई हैं। लेकिन सड़कों का प्रॉब्लम आप समझ लीजिए, आज के दिन तीस करोड़ रुपया लगता है एक फोर लेन हाईवे बनाने के लिए, एक किलोमीटर का। महंगा है, समय लगता है और infrastructure का प्रोजेक्ट है। तो अगर जैसे आज मुंबई से दिल्ली का पंद्रह सौ चार किलोमीटर का सिक्स लेन बन रहा है, राइट, सिक्स लेन अगर बन रहा है तो आप पचास करोड़ पर किलोमीटर पकड़ लीजिए, तो साढ़े सात से आठ हजार करोड़ का खर्चा है सिर्फ उसको बनाने के लिए। आठ हजार करोड़ कहां से आता है? फाइनेंसिंग करनी है। दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है, जहां सड़क बनेगी वहां सरकार को लैंड अक्वायर करना है। सड़क कहां से आएगी? कोई तो ओन करता है, कोई तो वहां रह रहा है, ठीक है, उसको पैसे देने हैं, जमीन का खर्चा है, अक्वायर करने में समय लगता है, फिर टेंडरिंग है, सामान आएगा, सीमेंट लगेगी, लेबर लगेगा, बहुत कुछ है, तो समय लगता है। और इनका पेबैक क्या है ना, आप टोल से लेते हैं, तो पेबैक पीरियड पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस साल होता है। तो बहुत लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड ये प्रोजेक्ट्स होते हैं, आसान नहीं होते हैं, इसीलिए समय लगता है। तो infrastructure ऐसा नहीं है कि आज डिसाइड किया और कल सड़क बन गई। तो इसलिए कई बार हमको फ्रस्ट्रेशन होता है कि नहीं काम नहीं हो रहा है, काम हो रहा है, थोड़ा समय लगता है, इन चीज़ों में सब्र ज़रूर चाहिए। लेकिन एक बार बन जाता है ना, तो इसकी इकोनॉमिक एक्टिविटी और मल्टीप्लायर इफेक्ट, जिस चीज़ को बोलते हैं इकोनॉमिक्स में, गजब होता है। ये मैं सैन फ्रांसिस्को में हम जा रहे थे, वहाँ सड़क चौड़ी हो रही थी, तो उन्होंने एक बोर्ड लगा रखा था, your tax dollars at work rebuilding California. इस पे मैं टैक्स को लेके कि टैक्स क्यों ज़रूरी होता है एक देश के लिए, ये एक अलग वीडियो में चर्चा करूंगा। बट मैं ये चाह, ये डालना चाहता था कि वहाँ एक प्राइड भी है।
एक गर्व है कि हमने टैक्स दिया है, हमारे टैक्स से क्या हो रहा है। तो ये अमेरिका तो आपको मालूम है कि एडवर्टाइजिंग भी बहुत करते हैं, मार्केटिंग गजब करते हैं, तो ये उनकी खुद की मार्केटिंग थी। देश में भी टैक्सेस इसीलिए चाहिए, इसीलिए जीएसटी चाहिए, इसीलिए सेस चाहिए, इसीलिए इनकम टैक्स चाहिए। टैक्स टू जीडीपी जब हमारा हाई होगा तो बहुत डेवलपमेंट होता है, उसका एक मल्टीप्लायर इफेक्ट भी है। आप देखते हैं देश की उन्नति क्या हुई है, नहीं हुई है। आप क्लियरली देख सकते हैं दिल्ली, कलकत्ता, यूपी, बिहार, लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज, Varanasi, पटना, ऊपर गोरखपुर, ये जितनी दिवाली आपको दिख रही है पहले बिल्कुल नहीं थी। जब आप लोकल infrastructure इस तरह बना देते हैं तो मैं यहाँ से छोड़ के क्यों जाऊँगा बॉम्बे नौकरी करने? अगर यहीं पर फैक्ट्री लग सकती है तो मैं क्यों जाऊँगा? लेकिन एक चीज आपको समझनी पड़ेगी, ये जो हो रहा है ना, बिजली तभी आ सकती है जब सड़क होती है, बिना सड़क के बिजली भी नहीं आएगी। अब आप समझिए क्यों। और ये जितना प्रोग्रेस हो रहा है ना, आपको कुछ भी कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। सरकार की वेबसाइट है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर की वेबसाइट है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की वेबसाइट है, इनमें पूरा डेवलपमेंट क्या हो रहा है नहीं हो रहा है हमको क्लियरली दिखता है। 2013-14 में हम करीब 4000 किलोमीटर साल का बना रहे थे, अभी हम करीब 13 या 14,000 किलोमीटर बना रहे हैं। ये कंपाउंडिंग इफेक्ट है, समय लगता है। ये नहीं कि ओवरनाइट आप 4000 से 20,000 बनाएँगे, क्योंकि इतने आपको सिविल इंजीनियर्स भी चाहिए, आपको कंपनीज भी चाहिए, आपको फाइनेंसिंग भी चाहिए, समय लगता है। तो ये धीरे धीरे ही होगा, अचानक 20, 25, 50 हज़ार किलोमीटर हम नहीं बना पाएँगे, वो हमारी आज के दिन बहुत मुश्किल है करना। लेकिन स्टेडी प्रोग्रेशन हुआ है, नब्बे हज़ार से करीब डेढ़ लाख नेशनल हाईवेज हम बना चुके हैं। दूसरी चीज़ जो हो रही है कि जहां दो लेन था वहां चार लेन हो रहा है, जहां चार था वहां छः हो रहा है, फ्रेट कॉरिडोर बन रहे हैं, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बड़ा बन रहा है, वो उस तरह के काम हो रहे हैं। infrastructure हमेशा स्लो प्रोग्रेस होता है लेकिन श्योर होता है। अब आपको दिखाता हूं कि अगर सरकार क्लेम कर रही है कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया है, ये है, आप कैसे देख सकते हैं। यहाँ नासा की ये जो पिक्चर्स है ना, कमाल है। ये 2012, ये 2023। 2012 वाली ज़्यादा क्लियर है क्योंकि वहां पर हाई रेज फोटोग्राफ्स को लेकर उन्होंने कंपोजिट किया है। 2023 में क्या है कि वो डेली आप इस वेबसाइट पे जाके प्रोग्रेस देख सकते हैं, ज़्यादा पता नहीं चलता है, इसलिए आपको एक साल, दो साल, पाँच साल के गैप में देखना पड़ेगा। ये फोटो उतनी हाई रेज नहीं है, लेकिन आप सड़कें क्लियरली देख सकते हैं कि जहां भी आपको बिजली ज़्यादा नज़र आ रही है ना, वो अच्छी सड़क है या चौड़ी सड़क हो गई है, उसके आसपास लोग बस गए हैं। Density of roads, density of infrastructure, मैं मतलब मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप जहां जहां देखेंगे आपको सब दिखेगा। और अब आपको मैं वो विजन प्रोजेक्ट जो था वो दिखाता हूं जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल था। इस तस्वीर को देखिए, पहले क्या होता था कि लेट्स से ये बॉम्बे है या ये गुजरात है, ये चेन्नई है, ये इंडस्ट्रियल बेल्ट्स हैं। ये सारे के सारे बेल्ट्स जो आप देख रहे हैं ना, जहाँ भी है, ये कोस्टल एरिया में है। पास में एक पोर्ट है जहाँ से आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं सामान, मैन्युफैक्चरिंग बेस है, तो जॉब यहाँ क्रिएट हो रहा है, लेबर यहाँ है। तो जब अब आपको अगर नई फैक्ट्री लगानी है, आप क्या करेंगे? आप यहीं पर ज़मीन ढूंढेंगे। अब चूंकि सब यहीं जा रहे हैं, ज़मीनों के दाम बढ़ जाएंगे, राइट? तो यहाँ ज़मीनों के दाम बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन अपॉर्चुनिटी सिर्फ यहीं है। यहाँ पर पॉपुलेशन है, ग्रोथ नहीं है, तो ज़मीनों के दाम भी कम है। अगर यहाँ आपको फैक्ट्री लगानी है, यहाँ से यहाँ तक सिर्फ सामान लाने में इतना खर्चा होगा कि वो फैक्ट्री वायबल ही नहीं होगी, तो आप वहाँ फैक्ट्री भी नहीं लगा सकते क्योंकि आपके पास infrastructure नहीं है। अब यहाँ एक कमाल की चीज़ होती है, अगर इस एरिया में जहाँ पर विकास कम है, अगर वहाँ आप infrastructure प्रोवाइड करते हैं, चीज़ों की अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाती है, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम हो जाती है, तो क्या कमाल होता है ये देखते हैं। ये है लॉजिस्टिक्स कॉस्ट और जीडीपी। विकसित देशों का लॉजिस्टिक कॉस्ट 10% से कम होता है, हमारा करीब 13 से 14% के बीच में है, और सरकार ने ये कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि 7 से 8% तक इसको लेके जाएं। हमारा लॉजिस्टिक्स कॉस्ट बहुत हाई है कंपेयर टू जीडीपी, और ये भी एक दिक्कत है। इसको भी अगर ठीक करना है तो कुछ चीज़ें हमें करनी पड़ेगी, देखते हैं क्या। लॉजिस्टिक्स टिपिकली चार ढंग से होती है। पानी के ज़रिए, विच इज़ या तो समुद्र या नदी, दूसरा है रेल, तीसरा है रोड, चौथा है हवाई जहाज। सबसे सस्ता होता है समुद्र से सामान भेजना। Egypt की जो एनालिसिस थी, या अगर आपको पुराने ज़माने में गंगा जी के बगल में ही हमारे सारे जो सिटीज़ बसी थी, यही रीज़न था। रेल से करीब डेढ़ गुना ज़्यादा पड़ता है कंपेयर टू ओशन। सड़कों से भेजना ढाई से तीन गुना पड़ता है, और हवाई जहाज़ से ऑब्वियसली महंगा होता है, लेकिन जो भी चीज़ें जो पेरिशेबल होती हैं, छोटी क्वांटिटी की होती हैं, जल्दी भेजना है, उनको हवाई जहाज़ से फिर भी भेजा जाता है। आज के दिन हमारा बहुत सारा सामान रोड से जाता है और वो महंगा पड़ता है, पहली दिक्कत। दूसरी दिक्कत है, अगर आप ट्रक और रेल को आप कंपेयर करें, ट्रक चलती है डीजल से, रेल चलती है बिजली से।
डीजल हम इंपोर्ट करते हैं, खर्चा लगता है। बिजली हमारी अपनी है, क्योंकि हम या तो कोयले से बनाते हैं या रिन्यूएबल से बनाते हैं, सोलर से बनाते हैं, हाइड्रो से बनाते हैं। सो बिजली बनाने में हमारी अपनी रिसोर्स लग रही है, डीजल हमारे पास है नहीं, हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। तो अगर हम infrastructure एटलीस्ट फ्रेट ज़्यादा रेल से भेजना शुरू कर दें तो हमारा फ्रेट कॉस्ट कम होगा। तो अगर हम रेल से ज़्यादा फ्रेट भेजें, ज़्यादा सामान भेजें और रोड से कम भेजें, तो पहली चीज़ होगी खर्चा कम होगा, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम होता है रेल से भेजने में। इसीलिए आपने अगर देखा होगा रेलवे स्टॉक्स में जो हुआ है पिछले पाँच छः महीने में, आठ दस साल पहले पहली बार मैं जब टीटागढ़ से मिला था तब भी बहुत बड़ी बातें हुई थी। तो इस बार एक फ़र्क जो है जो रेलवे सेक्टर में मुझे दिख रहा है कि पहले ये शायद छः सात आठ हज़ार वैगन बनाते थे तीनों कंपनियां मिलके, टीटागढ़, जुपिटर और टेक्समैको। पिछले साल पहली बार हुआ है कि सरकार ने, रेलवे ने नब्बे हज़ार वैगन का ऑर्डर एक शॉट में दिया है। इसके पहले टोटल इंडिया में तीन लाख फ्रेट वैगन्स थे, तीन lakh, thirty percent capacity increase at one shot. तो इस बार रेलवे एक infrastructure डेवलपमेंट जो करना चाह रही है उसका पहला ध्येय ये है, कॉस्ट कम करना है। The only way to reduce cost is move from road to rail. So इसीलिए जो आप रेलवे सेक्टर में देख रहे हैं वो हो रहा है कि नब्बे हज़ार वैगन के ऑर्डर आपको तीन लाख के बेस में ऑलरेडी दिए जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को बोला जा रहा है कि आप अपने टर्मिनल्स लगाइए, साइडिंग्स लगाइए और अपना ट्रांसपोर्टेशन भी आप रेल से करिए। तो पहला फायदा है रेल से सस्ता पड़ता है। दूसरा फायदा है कि अगर आप डीजल कम यूज करेंगे ट्रांसपोर्टेशन में तो आप इंपोर्ट कम करेंगे, इंपोर्ट कम करेंगे तो हमारी करेंसी को भी फायदा होगा। तो पहला फायदा है कॉस्ट कम करना, दूसरा फायदा है करेंसी, और तीसरा फायदा है pollution. Electricity is less polluting. अगर ट्रक्स कम चलेंगे पोल्यूशन भी कम होगा। सो तीन फायदे हैं लॉजिस्टिक्स कॉस्ट अगर आप रेल की तरफ शिफ्ट करते हैं और रोड से कम करते हैं। अब दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने जो नासा की फोटोएं देखी हैं, जो पिक्चर्स देखी हैं, वो है बिजली की बात कि हमें तो दिवाली आ गई है पूरे देश में। लेकिन आपको ये बता देता हूं, बिजली तभी आती है जब सड़क जाती है। सड़क अगर नहीं होगी ना, बिजली नहीं आएगी। क्यों? कि आपको अगर मोबाइल का टावर भी बनाना है, आपको infrastructure बनाना है, ट्रांसपोर्ट ट्रांसफार्मर भेजना है, आपको कुछ भी भेजना, भेजेंगे कैसे? किसी भी गांव को आपको इलेक्ट्रीफाई करना है, सामान तो पहुंचाना पड़ेगा, इंजीनियर जाएगा, खराब होगा तो कैसे जाएगा, ठीक कैसे करेगा? तो सड़क पहले पहुंचती है, उसके बाद बाकी infrastructure infrastructure आता है, बिजली पहुंचती है। इसीलिए पहले infrastructure, रोड infrastructure बनाना सबसे ज़रूरी होता है। एक बार रोड infrastructure बन जाता है, सड़कें बन जाती हैं, तो बिजली भी पहुंच जाती है, जो ऑलरेडी हमारे देश में आप देख रहे हैं हो रहा है। मैं बैंकिंग कॉस्ट पे ज़्यादा अभी चर्चा नहीं करूंगा, छोटी सी करूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, कि आज अगर जनधन अकाउंट जो हमारे देश में इतने सारे बने हैं, कैसे बने? अगर आप infrastructure पहुंचा देते हैं, सड़क पहुंचा देते हैं, बिजली पहुंचा देते हैं, तब आपका कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन भी कम हो जाता है। अगर बिजली है तो मोबाइल है, मोबाइल है तो एक मोबाइल ट्रांजैक्शन करने के लिए अगर एक या दो रुपए लगते हैं, एटीएम ट्रांजैक्शन करने के लिए बीस गुना ज़्यादा खर्चा होता है एक बैंक का, और एक ब्रांच में ट्रांजैक्शन करने के लिए भी सौ सौ गुना ज़्यादा होता है, तो वायबल नहीं होता। इसलिए घड़ी घड़ी हम हर जगह ब्रांच तो खोल नहीं सकते। लेकिन अगर मैं ब्रांच नहीं खोल सकता हूँ, मैं एटीएम लगा सकता हूँ कैश विड्रॉल के लिए। सरकार ने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर आपके अकाउंट में डायरेक्टली कर दिया है, आपको पैसे निकालने हैं, आप कैसे निकालेंगे? या तो आप ब्रांच जाइए, या आप मोबाइल से ट्रांसफर करिए, या एटीएम जाइए। एटीएम लगाने के लिए क्या बिजली चाहिए, infrastructure चाहिए। तो अगर आप सड़क और बिजली पहुंचा देते हैं तो पूरी बैंक ब्रांच लगाने की जरूरत नहीं है। मैं एटीएम लगा सकता हूं, पहली चीज। दूसरा, आप मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं क्योंकि आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। तो infrastructure लगा देने से फिनेंसिंग भी इजी हो जाती है, बैंकिंग इजी हो जाती है, लोगों को लोन का एक्सेस पहुंच जाता है। इसीलिए आप देखिएगा इतनी non bank finance company NBFCs गांव-गांव में पहुंच गई हैं क्योंकि infrastructure पहुंच गया है, बिजली पहुंच गई है, सड़क पहुंच गई है। अब जरा मैं क्विकली लोगों के कमेंट्स देखूंगा और इसकी एनालिसिस अगले वीडियो में ज़्यादा लंबी करूंगा। तो ये है बेस्ट तो कमेंट एक था कि सारे के सारे सेक्टर इन्वेस्टेबल है India में, शायद हाँ या शायद ना। आ, कुछ लोग ऑब्वियसली वोल्टास, हैवल्स, इन कंपनियों की बात कर रहे हैं। आ, ओम, ओम कुमार सिंह जी ने तो A B C D F जो मैंने एक एनालिसिस करी थी अपने ढंग से करी है, A for auto, B for banking, C for chemicals, D for data driven and so on. I totally agree, ये कमाल का कमेंट है इनका। एक बहुत अच्छी चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि इसका इमेज से पता ही चलता है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ गया है। बिजली आती है, कॉमर्स बढ़ता है, एक जगह से दूसरे लोग सामान चला जाता है, लोग चले जाते हैं, कमाल की चीज़ होती है।
आ, यही कुछ कुछ कमेंट्स मैंने ऐसे डाल रखे हैं, लेकिन एक सेक्टर की एनालिसिस मैं यहाँ करना चाहूँगा, वो है एयर कंडीशनर। कि जस्ट बिकॉज पूरे देश में तेजी है, सब कुछ अच्छा हो रहा है, क्या सारे सेक्टर्स ही बाई हो जाते हैं? अगर सभी कुछ बाई हो जाता है तो इंडेक्स ही खरीदिए, कुछ मत करिए। At least as a retail investor तो सिर्फ इंडेक्स ही खरीदना चाहिए। तो पहले मैं एक अगले वीडियो में बहुत लंबी एनालिसिस करूंगा एयर कंडीशनर्स की, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ हिंट दूंगा। तो ये एनालिसिस अगर हमने अगर कर दी है तो अब देखते हैं कि अगर रोड infrastructure हमने पहुंचा दिया है, बिजली पहुंचा दी है, तो क्या होता है। तो चलिए एक जगह उठाते हैं जहां लेट्स से पहले डेवलपमेंट नहीं हुआ था, वहां अगर आपने सड़क लगा दी है, आ, मेरा अंदाज है ये गोरखपुर ही होना चाहिए, हाँ, लखनऊ, बनारस, इलाहाबाद, प्रयागराज। तो अगर यहाँ से आपने रेलवे कॉरिडोर बना दिया और आप पोर्ट तक रेल फ्रेट ले जाते हैं, दो साल लगे, तीन साल लगे, पाँच साल लगे, तो यहाँ की फैक्ट्री का कॉस्ट बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होगा लेट्स से यहाँ की फैक्ट्री से, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होगा। दूसरा फायदा क्या होगा कि यहाँ ज़मीनें बहुत महंगी हैं, यहाँ ज़मीनें आपको सस्ती मिलेगी। यहाँ पे लेबर का कॉस्ट भी ज़्यादा होगा क्योंकि सारी कंपनियां यहाँ पर लोगों को रिक्रूट करना चाहती हैं, तो लेबर कॉस्ट यहाँ इसके मुकाबले करीब दो गुना भी हो सकता है। यहाँ अगर आप लगा देते हैं नई फैक्ट्री तो यहाँ से लेबर को इतनी दूर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप अच्छी सैलरी दीजिए, सब कुछ दीजिए, आपको लोकल लेबर मिलेगा, ज़्यादा मेहनत करेगा, देर तक काम भी करेगा। infrastructure कॉस्ट कम है, ज़मीन का कॉस्ट कम है, लेबर एक्सेसिबिलिटी बेटर है। तो इसीलिए all you need to do as government is infrastructure. सरकार का सिर्फ यही काम है, बिजली प्रोवाइड करना, पानी प्रोवाइड करना, सड़क प्रोवाइड करना। एक बार ये हो जाता है ना, प्राइवेट एंटरप्रेन्योर जो है ना वो बहुत तेज है, वो अपना रास्ता ढूंढ लेता है, उसको मालूम है कि कहाँ मेरा सस्ते में माल बनेगा, मैं वहीं जाके फैक्ट्री लगाऊंगा। तो अगर यहाँ माल सस्ते में बन रहा है, फैक्ट्री वहीं लगेगी। सड़क लग गई है, बिजली लग गई है, तो आप स्कूल बना सकते हैं, बच्चों को पढ़ा सकते हैं। अगर आप टीचर नहीं भेज सकते, आप ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं। पुराने ज़माने में गैस नहीं होती थी तो हमारी नानी तो चूल्हे में खाना बनाती थी, पानी लाना पड़ता था, चाहे वो कुएं से निकाल रहे हैं या कहीं दूर जाके लेके आ रहे हैं। अगर बिजली है तो आप पंप से पानी निकाल सकते हैं, आप गांव में एक टैंक लगा सकते हैं, मोटर से पानी ऊपर चढ़ा सकते हैं। तो जाने आने का जो समय लगता था घर में हमारी नानी जी को या जिसको भी, वो समय बचता है। बच्चों को आप समय दे सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, पढ़वा सकते हैं। तो infrastructure जब डेवलप हो जाता है, सड़क बिजली पहुंच जाती है ना, तो काफ़ी चीज़ें हैं जो इंसान को समय मिलना शुरू हो जाता है। अब हिंदुस्तान लीवर है, उसको साबुन बेचना है या ब्रांड बनानी है, ब्रांड कैसे बनेगी? आपको तो एडवर्टीजमेंट दिखाने हैं, एडवर्टीजमेंट दिखाने के लिए आपको बिजली चाहिए ताकि आप टीवी लगा सकें। आपको बहुत सिंपल सा एक और एग्जांपल देता हूँ। रिसेंटली मैं मिला था वरुण बेवरेजेस से, जो पेप्सी के बॉटलर है India में। तो गांधी जी हैं वहाँ, उनकी तो आज बहुत प्यारी कहानी है, कभी उनको अपने चैनल पे भी लेके आऊँगा। तो उन्होंने कहा, अजय मालूम है हमारे ग्रोथ का एक चैलेंज क्या है? मैंने पूछा क्या है गांधी जी? बोले वीजी कूलर, क्योंकि अगर आपने बिजली नहीं दी है तो मैं छोटी-छोटी जगहों में वीजी कूलर नहीं लगा सकता जहां मेरा पूरा डिस्प्ले आता है, क्योंकि वो छोटे-छोटे डब्बों में जहां हम, हम लोग कोल्ड ड्रिंक रखते हैं, बर्फ़ डालनी पड़ती है, घड़ी-घड़ी बर्फ़ लानी पड़ती है, ठंडा करने का कॉस्ट ज़्यादा होता है, फिर गर्मी में रहती नहीं है, एंड सो ऑन। वीजी कूलर जितने लगेंगे देश में, उतनी पेप्सी कोल्ड ड्रिंक जूस ज़्यादा बिकेंगे, उतनी आइसक्रीम ज़्यादा बिकेंगी। तो अगर आप वोल्टास और ब्लू स्टार का कॉन्फ्रेंस कॉल भी देखें, वो भी कूलर्स की बात कर रहे हैं कि जैसे जैसे बिजली की डिमांड बढ़ रही है, वीजी कूलर की डिमांड बढ़ रही है। वीजी कूलर अगर बिकेगा तो वोल्टास ब्लू स्टार को फायदा होगा, वीजी कूलर बिकेगा तो पेप्सी जूस और ये सब आइसक्रीम भी ज़्यादा बिकेंगे। सो बिजली का सेकेंड डेरिवेटिव इफेक्ट कंजम्पशन में होता है, चाहे वो अप्लायंसेज हों, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक्स हों, चाहे वो वीजी कूलर हो, तो पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी शुरू हो जाती है एक सड़क और बिजली से। सड़क बनी तो आपका infrastructure मटेरियल्स वाले अच्छा करेंगे, बिजली बनी तो केबल वायर बल्ब्स वाले अच्छा करेंगे, अगर बिजली लग गई तो वाइट गुड्स वाले अच्छा करेंगे, एंटरप्राइज बिजनेसेस अच्छा करेंगे, कंजम्पशन पूरा शुरू हो जाता है। तो इसलिए सरकार का काम है infrastructure खड़ा करना। एंटरप्रेन्योर जो आज की कंपनियां हैं, जो हमारे शेयर बाजार के एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो तेज़ हैं, उन्हें मालूम है कि अपॉर्चुनिटी पे कैपिटलाइज कैसे करना है। अगले वीडियो में हम एयर कंडीशनर और वाइट गुड सेक्टर की एनालिसिस करेंगे, ये समझेंगे कि क्या हम China से कंपीट कर पाएंगे, हमारी इंडस्ट्री स्ट्रक्चर ऐसी है तो वो इन्वेस्ट करने लायक है नहीं है, क्या हमें करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, लेकिन ये ज़रूरी था कि ये एनालिसिस हम थोड़ा देखें, अमेरिका से कंपेयर करें, अमेरिका की inspiration कहाँ से आई थी, जर्मनी से आई थी, China में क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, और अगले 15-20 साल हम क्या करने वाले हैं।
Hope to see you in the next video. Comment आया था कि पूरा देश ही इन्वेस्टेबल हो जाता है। आई एग्री, ऐसा नहीं है कि पूरा देश इन्वेस्टेबल नहीं है। वो कहते हैं rising tide lifts all boats. तो अगर पूरी तेजी है, अच्छा infrastructure डेवलपमेंट हो रहा है, फाइनेंसिंग आ रही है, इन्वेस्टमेंट्स आ रहे हैं, जॉब क्रिएशन हो रहा है, ऑप्टिमिज्म है, तो सारे sectors अच्छा करेंगे। लेकिन investing is not about buying everything, right? Best obviously अगर आप प्रोफेशनल इन्वेस्टर नहीं है तो इंडेक्स खरीदिए, लेकिन अच्छी इन्वेस्टिंग में क्या है ना, it is about relative selection कि बहुत सारी अच्छी चीज़ों में बेस्ट चीज़ कौन सी होती है, वो 20 से 25 stocks कौन से हैं, वो मैं कैसे सेलेक्ट करूं। अगर वो हमें नहीं आता है तो हमें सीधा इंडेक्स खरीदना चाहिए। Index is the best way to play India. तो सेक्टर सारे ही हैं। पहले एयर कंडीशनर उठाता हूं। दो कंपनियां हैं, India की लीडर वोल्टास जिसका 20-22% मार्केट शेयर है, और दुनिया के सबसे बड़ी एयर कंडीशनिंग कंपनी जो China की, उसका नाम है ग्री। इस कंपनी को मैं करीब 15-20 साल से एनालाइज कर चुका हूं, हमारे चाइनीज एनालिस्ट का काम कर चुका हूं। हिंट सिर्फ यही है कि आप दोनों कंपनी का मैंने मार्जिन स्ट्रक्चर दे दिया है। फर्क है, वोल्टास की रेवेन्यू करीब साढ़े नौ हज़ार करोड़ है, ग्री की रेवेन्यू करीब दो लाख अट्ठारह हज़ार करोड़ है। ये हिंट है आप लोगों के लिए, ग्री की साइज वोल्टास से 24 गुना बड़ी है। तो क्या हमारी इंडस्ट्री जो है वो कॉम्पिटिटिव रह पाएगी? इज वोल्टास अ बाय और is AC sector a buy? क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, और ये China की जो जायंट कंपनीज हैं इनका क्या रोल है India में? हिंट आपको दे देता हूं कि ज़्यादातर एसी का सामान China से ही हमारे पास आता है। ज़्यादातर एसी का सामान आज भी China से ही हमारे यहाँ आता है और हमारे यहाँ मोस्टली असेंबल होता है। इस चीज़ से एज एसी प्लेयर्स अगर इतने सारे कंपटीशन है, गोदरेज है, हैवल्स का लॉयड है, वोल्टास है, ब्लू स्टार है, इन कंपनियों को क्या करना चाहिए? अगर कंपीट करना है, बड़ा होना है, तो शुड दे कंपीट और शुड दे कोऑपरेट और शुड दे डू बोथ? यहाँ हम गेम थियरी की बात करेंगे जो हमें बहुत अच्छा एक कॉन्सेप्ट सिखाया गया था और ये India के लिए आज के लिए बहुत रेलेवेंट हो जाता है। एयर कंडीशनिंग कंपनी के लिए ये हम ज़रूर एनालाइज करेंगे। ये डिबेट हमेशा रहेगी कि क्या हम China से आगे निकल जाएंगे, can India ever compete with China. इस पे मेरे कुछ थॉट्स हैं, इस पे भी मैं बात करूंगा, लेकिन सब कुछ इस वीडियो में मैं नहीं कर पाऊंगा, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा।